और मैं हूँ कुश्बु सैफी, DLCL के तरफ से फाइनल क्रिकेट मैच का आयोजन क्या गया, जिसमें हर्याणा को हरा कर उत्राखन ने 25 रनों से बाजी मारी, देखें हमारी रिपोर्ट DLCL के तरफ से गौर्ट सिटी स्टेडियम में फाइनल क्रिकेट मैच का आयोजन क्या गया, आपको बता दें पहला मैच हर्याणा 11 और उत्राखन 11 अंडर 14 के बीच के लगया, इसमें उत्राखन की टीम ने अपना बहतर प्रदशन दिखाया और हर्याणा की टीम को 25 रन से हरा दिया, दूसरा मैच पूर्वांचल एक्स्प्रेस और उत्राखन 11 अंडर 19 के बीच होगा, हमारी समवधाता ने DLCL के उट डिरेक्टर और दोनों टीमों के कप्तान से बात की उत्राखनी लेए ने लेए ने लिए बहुत ही टाइट रही है बैटर परफॉमेंस दिया आपने क्या कहना जाएंगे अपनी जीश के वाणा सार हमारी कीपर ने सम्मदद किया है और फिल्डरों ने खूप किया सर्श्पिनरों ने भी किया है लिगे बैटिंग थोड़ा अब फिर इस पिनर कवर कर लिए लगा था कि मैच हाँ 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 हम लें टिंग मेरे बैट संसरी है हमारी कैप्टन ही है तो सरे इन्हाइब खुसी जीद गया है लेकिन सब बीच में आगे उनके कीपर ने मैच बना दिया लेकिन फिर मेरे स्पिनरों ने बैक आपकिया आप सर बैटिंग में भी ओपनर को थोड़ा अच्छा स्टार्ट देना चीए था पर विकेट पे ऐसी थी थी थोड़ी स्पिनरों के लिए हैलफुल थी सर फिर भी मिडल ओर्डर को भी थोड़ा खेलना चीए था बीच में और सर आज हमसे भी रन अच्छे नहीं लगे सर इनके ऑपने बोलरों ने भी बहुत अच्छी वॉलिंग करी और सर फिर उसके बाद अच्छा ही मैच रहा सर पैट्समेन उने पर हमारे उतने अच्छा गरनी पए पर सर अधित्या ने अच्छा गरा अच्छी फाइट दी ती सरी ने आपको और आपके चैनल को बहुत बहुत धन जैसे कि हम लोग टॉप 15 बच्चे जो निकलेंगे उनको स्पॉंसर्शिप करेंगे और जो प्लेयर ऑफ दे टूनमेंट होगा उनका 51,000 का कैस प्राइज इन बच्चे को मोटिवेशनल एमाउंट है ये और जो मैन आप दी मैच प्लेयर बनेंगे उनको तीन-तीन हजार और कोईने को एक टीम जीतेगी तो बहुत-बहुत शुब काम ना दोनों टीन को एनर्सी और कैब के विरोध में जितन्रमाजी के नित्रित्व में गांधी मैदान में धर्ना स्थल पर एक दिवसे धर्ने का आयोजन किया गया एनर्सी और कैब के विरोध में हिंदुस्तानी आवाम मोर्जा के बैनर तले पुर्व मुख्यमंत्री मांजी के नित्रित्व में गांधी मैदान इस्थित धर्ना स्थल पर एक दिवसे धर्ना का आयोजन किया गया इस मौके पर हिंदुस्तानी आवाम मोर्जा के कई कारे करता वर प्रदेश के नेता भी शामिल हुए। इस मौके पर बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री जी मांजी ने कहा कि प्रदेश के इस देश में एक से एक कानून ला रहे हैं जिससे इस देश की बिखंडता एक दम अबव है। यानि हिंदुस्तान का बटवारा हो जाना है ऐसा वे कर रहे हैं। उनकी मानिता है कि पाकिस्तान, आफगानिस्तान और लंका यह सब इसलामिक रास्ट हैं तो हिंदुस्तान भी एक हिंदु रास्ट बने। हम समझते हैं उन तीनों देशों की श्थिति अलग ह जहां तक हिंदुस्तान का सवाल है ना एक धर्म का है ना एक जात का है और ना एक संस्कृति का है ना एक बेश्थूसा का है यहां अनेकता में एकता यही हमारी विश्ष्था है और हमारी सम्विधान का मुल धारना भी यही है लेकिन हमारे सम्विधान की धज्जी उड़ लोग आन्डोलिट हैं आसंकित हैं कि ये पास किये हैं और कल है कोईमन सिविल कोड भी लावेंगे इस तरह से हिंदुस्तान के जो रहने वाले लोग हैं उन पर अनेक प्रकार का च्छनाई और सामत आने वाला है इसे लोग आसंकित हैं और यही मांग है कि नागरिक्ता क penguin बापस ली है किकी सिर्फ मद ये बंग्ला देश की बाद की जाती है क्यों नहीं बुटान की बात की जाती है हुँ नहीं लंका की बात की जाती है और दरजनों ऐसा रास्ट है जहां हमारे लोंग हैं और वहां से सरनार्थी आने को इक सुखा हुआते भी हैं तो फिर उनलों को क्यों नहीं नागरिता देने की बात कही गई असपस्थ है इससे कि धर्म मिशेश को मीन करके उन्हों किया है जो हम समझते हैं इदेश के स्वास्त के लिए ठीक नहीं है इसलिए आज उसकानून को बापस लेने के लिए लोग धारना परवेटे हुआ देखिए जी तारी को समत्त हिंदस्तान में CPI माले और जो लोग हमारे यह सामन्तवादी विचार के आदे में समाजबात के जो विचार नहीं लोग एक बंद का नारा दिया है हम लोग भी सोझते हैं ब्रूल हम लोग साथ नेंगे और उसके बाद चाहे मागट बंदन का हो चाहे अन लोगों के साथ अगर जरूरत पड़ी अगर एक खानून बापस नहीं लिए तो सनलक से संसा तक हम लोग लड़ने का एक बहुत बड़ा उग्रा अंदोलन करेंगे और जिसकी दारी जवाब देही दारी हमारे भारत सरकार की होगी मुखे मतरी नितिश कुमार के ग्रीप रखन हरनौत में जल जमाओ की समस्या से परिशान लोगों का गुस्सा फूट पड़ा और महिला पुरुष सभी सड़कों पर आगजनी करते हुए NH20 को करीब एक घंटे तक जाम कर दिया जिससे इस मार्क पर गाड़ियों की लंबी कता लग गई दरसल यह लोग हर नौत के सिवाजी और आदर्श नगर मुहले में जल जमाओ से परिशान थे पिछले तीन चार वर्षों से गली में जल निकासी को लेकर यह लोग डीम से लेकर संसत तक गुहार लगा चुके हैं इसके बावजूद अब तक कोई कारवाई नहीं हुई जिसके कारण इस इलाके के लोगों की नरकिय अस्थिती हो गई है लोगों को कहना है कि नाले का गंदा पानी उनके सोचाले तक घुस गया है जिससे उनका जीवन दुरलभ हो गया है इस्थानिय निवासी समीर ने बताया कि पिछले तीन चार वर्ष से मोहले के गली एवं जल निकासी को लेकर बीडियो से डियम तक कई बार आवेदन देकर गुहार लगाई गई इसके बावजूद अब तक कोई कारवाई नहीं हुई है मुहला निवासी नरकिय जीवन जीने को मजबूर है कई लोग घर छोड़ कर जा रहे हैं बवीता देवी ने बताया क कई घरों में पानी घुसा हुआ है बच्चे स्कूल जाने के दोडान कीचर में गिर जाते हैं जिसके कारण स्कूल छूट जाता है पती को भी ऑफिस जाने में कठीनाई होती है अब क्या हुआ है कि उसमें पानी जाना घर में शुरू हो गया तो पानी जाने वला सिल्चिला चार महिने से सुरू हो गया है तो चार महिने से लोग का रहना एकदम बहुत जरजर हालत में है तो लोग यहां से छोड़ के जाने लगे और आप ही सोचिए कि यह सहर है और य तो हम लोग विरिफिकेशन ने कर Enough यहलो जाए कॉछ सborैंद नहीं अग फोगाłosर कई सब्सक्राइब माहल मगहान ने इसके कारण है। सोमबर को विंउन नहीं आए। अज धिन हो गया। आज घंब मेरा पताली मैं छेयं को रास्ता दे रहें जिनका जahrदा जरूरी है उनको माहान जाने दे रहे हैं तो हम जो मांगे को वड़ीय पादिकारी आए और वह लिखित में साथ साथ वीडियो में बोले हैं कि हम एककाम ब्रुजिशन कि जीवन एकदम रहना मुझकी लोगा तुसरा एक बहुत बहुत बढ़िया डिमांडी लोग का है कि तुम एक गंटा रहलो हमारे घर में जा करके हमें यहां से जाम छोड़ देंगे सोचिए क्या इस्चिती होगा बसाथ इसका इस्चित्चे मतलब अंदाज्या लगा सकते ह है कि चार महिने से सर हम लोग पानी में डूब रहे हैं ठीक है इसका कोई सुनवाई नहीं है तो आज अगर फैसला नहीं होगा तो हम लोग भार नहीं जाएंगे एक पैर हाथ चूट रहा है पती ड्यूटी जारे वो गिर रहे है स्कूल के बच्चे जारे रोज भीन के स्क पक्राइब बच्चा चूप हो गया आए एक तस्वीर खीचली और चले गए वापस क्या है पागल थोड़ी है तो चार दिन से बच्चा पीमार है स्कूल नहीं जा पारा लेट सब से बड़ी प्रब्लम है लेट्रिंग बातरूम की लेट्रिंग बातरूम में पानी घुश से जिसके वज़ा से कि हम लोगे इस दिश्टिती प्यास खड़े हैं और इसका फासलाथ हम लोग करके तो ही खड़ जाएं आशको आज के लिए बस इतना ही बाग की तमाम खबरों को जाननी के लिए देखते रहे हैं खबर इंडिया 24 हर खबर सबसे पहले